फाइनली आज हम 2024 प्लान के साथ आ गए हैं। आप लोगों के बहुत सारे मैसेज आ रहे थे कि 2024 की स्ट्रेटेजी, तो मैंने सोचा कि चलो इसको बना देते हैं, ठीक है ना। तो आज हम बात करेंगे 2024 UPSC civil services examination की स्ट्रेटेजी, ठीक है। बेसिकली ये मेरे पास प्लान है और वीडियो के एंड में मैं आपको ये दिखा दूंगा, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देखो वैसे इससे पहले मैंने 2023 की स्ट्रेटेजी भी बना रखी है और 2022 की भी बनाई है, तो बेसिकली वो लोगों ने बहुत पसंद करी है, तो अगर आप 2022 या 3 में दे रहे हो तो आप देख सकते हो, ठीक है ना। और दूसरा मैं मैसेज देना चाहूंगा जो 25 में और 26 में देंगे, देखो यार अलग से बनाने की जरूरत नहीं है, वैसे तो 2023 को भी एक्सटेंड कर सकते थे, बट जो 2025 26 ऑनवर्ड्स में दे रहे हैं तो I will suggest कि आप इसी स्ट्रेटेजी में थोड़ा सा एक्सटेंड कर दो and you are good to go, ठीक है ना। तो सीधे स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए। देखो 2024 को आप एग्जाम दोगे, ठीक है ना। तो 2024 को आप एग्जाम दोगे तो जाहिर सी बात है आपके पास 29 मंथ्स है, ठीक है ना। प्रॉपर देखो, जो अलग से आप एक नोटबुक रख सकते हो, और मैं कहूंगा कि जैसे जैसे मैं कहता हूं जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ना उनको नोट डाउन कर लो। वैसे तो मैं आपको ये इसकी फोटो दूंगा, लेकिन the the thing is कि जब आप खुद लिखोगे तो वो चीज़ आपके माइंड में स्टिक करेगी, ठीक है ना। इतने जल्दी वो आपको you know समझ में आएगा और वो अच्छे से आपके दिमाग में स्टिक कर जाएगी, तो फिर आपको बार बार देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि यार क्या स्ट्रेटेजी है, ठीक है। सीधे स्टार्ट करते हैं। देखो 2024 को आप एग्जाम दोगे एंड you have 29 months, जनवरी से लेके, जनवरी से मैं स्टार्ट करता हूं अगर 2022 के 12 महीने, 2022, 2023 के 12 महीने और 2024 के 5 महीने, ठीक है ना। तो टोटल हो गए 29 मंथ्स। देखो स्ट्रेटेजी को बेसिकली मैंने 5 फेजेस में डिवाइड कर रखा है, ठीक है ना। अलग अलग फेज हैं बेसिकली। देखो जब हम स्ट्रेटेजी बनाते हैं ना तो हमें बेस्ट थिंग is कि जो जो भी अलग अलग कंपोनेंट्स होते हैं, जो भी एग्जाम के अलग अलग फेजेस होते हैं, या फिर जो भी अलग अलग सब्जेक्ट्स हैं, अलग अलग आपकी जो तरीके हैं पढ़ने के, तो उनको डिवाइड करोगे तो ईजी रहेगा आपके लिए तैयारी करने के लिए, ठीक है ना। तो मैंने फेजेस में उसके डिवाइड किया है, तो ध्यान से सुनना। अब जो चीज़ मैं आपको बताऊंगा, देखो देखो एक चीज़ मैं बताता हूँ आपको, मोस्टली क्या होता है ना यार कि आप ये भी सोचते होंगे कि स्ट्रेटेजी तो ठीक है पता चल जाएगी, बट the thing is कि यही खास बात क्या होती है इस एग्जाम की, इस एग्जाम में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कंसिस्टेंसी। और जो स्ट्रेटेजी मैं आपको बताऊंगा सुनने में बहुत आसान लगेगा, बहुत मजा आएगा कि यार चलो बढ़िया है, फेज 1 में ये कंप्लीट हो रहा है, फेज 2 में ये कंप्लीट हो रहा है, फेज 3 में ये कंप्लीट हो रहा है, तो सुनने में वो काफ़ी अच्छा लगता है कि हाँ यार ठीक है मैं ऐसे करूंगा और लगता ये तो आसान है बहुत, फिर तो आसानी से निकल जाएगा एग्जाम।
बट ये इतना आसान होता नहीं है, ठीक है ना। आ, मैं सच बोल रहा हूँ कि बेस्ड ऑन माय एक्सपीरियंस, मैंने लाइक बहुत सारे, मैं दिल्ली में जब तीन चार साल रहा हूँ तो बहुत सारे एस्पिरेंट से मिला था, and I can tell you या टू बी फ्रैंक, मतलब आई डोंट थिंक सो कि मैं आ, कोई भी ऐसे एस्पिरेंट से मिला था जो कि कंसिस्टेंट है, ठीक है ना। कभी कोई पढ़ पा रहा है, कभी कोई नहीं पढ़ रहा है, कभी आता था कि यार डिस्ट्रैक्शन हो रहा है, I am not able to study, मैं घर जा रहा हूँ, मैं घर से आया हूँ यार, यहाँ पे कोचिंग है, कोचिंग नहीं जा रहे। द थिंग इज ये सारी चीज़ें होती है, ठीक है ना। तो इन चीज़ों पे डिस्कस नहीं करेंगे, बोलने को बहुत चीज़ें हैं मेरे पास, बताने को बहुत सारा एक्सपीरियंस है, लेकिन आज सिर्फ स्ट्रेटजी की बात करते हैं। देखो सिंपल सी बात है, 2024 को आप सबसे पहले जनवरी से स्टार्ट करोगे, ठीक है ना। अगर आप इस साल सॉरी अगले साल 2022 जनवरी से स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहला है फेज वन, ठीक है। सबसे पहला है phase one which is very important. उसमें आपको एग्जाम को समझना है, ठीक है ना। यार आपको एग्जाम को समझना है। सबसे पहले मैं हमेशा से बोलता हूँ, मैंने भी एक गलती करी थी। हम क्या होता है, तैयारी स्टार्ट करते हैं और सीधे एनसीईआरटी, हाँ किसी ने बताया एनसीईआरटी पढ़ लो, एनसीईआरटी पे घुस गए। हमने ये नहीं समझा कि एग्जाम की नीड क्या है, एग्जाम की रिक्वायरमेंट क्या है, कितने क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, कौन सा सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है, कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ मैंने नहीं करी थी एनालाइज, और बाद में एक दो साल बाद ये मैंने स्टार्ट किया था, जब मुझे आ, मेरे ही तरह एक और कोई मेंटर है उन्होंने मुझे बताया था, तो वही चीज़ मैंने सीखी है, वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। The most important thing is कि एग्जाम को समझो पहले, अंडरस्टैंड द एग्जाम। कैसे समझ सकते हो आप एग्जाम को? सबसे पहले है कि सबसे पहले आप प्रीवियस ईयर पेपर को देखो। जब आप स्टार्टिंग में प्रीवियस ईयर पेपर देखोगे तो उसको सॉल्व नहीं करना है आपने, जस्ट एक आइडिया लेना है कि कैसे क्वेश्चन आ रखे हैं, कैसे क्वेश्चन you know UPSC पूछता है, किस तरह के ऑप्शंस रहते हैं। You just have to understand mains में कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो ये ये चीज़ें आपको आ, समझनी है, सॉल्व नहीं करना है अभी। जस्ट कह सकते हैं बेसिक एनालिसिस आपको करना है, डीप एनालिसिस आप बाद में करोगे, मैं बताऊंगा कब। तो बेसिकली पीवाईक्यू आप देखोगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, उसका syllabus is very important. If you can memorize it, अगर आप सिलेबस रट सकते हो ना, that is the best thing for you. ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। स्टार्टिंग का जो फेज फेज वन है वो एक महीने का है। आप क्या कर सकते हो, आप हर दिन अगर एक रीडिंग भी मारोगे सिलेबस की तो एक महीने में आपको याद हो जाएगा ऑटोमेटिकली, अलग से एफर्ट भी नहीं डालना है, ठीक है ना। तो दूसरी चीज और तीसरी चीज है एग्जाम पैटर्न। एग्जाम पैटर्न में बेसिकली प्रीलिम्स में कितने पेपर होते हैं, मेंस में कितने पेपर होते हैं, कहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होती है, मेंस में कहाँ पर पेनल्टी पड़ती है, और ऑप्शनल में कितने पेपर हैं, क्वालिफाइंग कौन से हैं, ये सारी चीजें टिप्स में पता होनी चाहिए। अगर मैं आपसे पूछूं कि जो डिजास्टर मैनेजमेंट है वो कहाँ पे आता है, तो आपको टिप्स में पता होना चाहिए कि भाई जीएस थ्री का टॉपिक है, ठीक है। उसमें से अगर मैं पूछूं कि डिजास्टर मैनेजमेंट का वेटेज क्या है, कितने क्वेश्चन आते हैं बीस में से, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। क्योंकि जब आपको पता होगा ना कि किस सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, किस सब्जेक्ट से कितने टॉपिक आ रहे हैं, कौन सा एरिया इंपॉर्टेंट है, तो आप जब तैयारी करते हो तो आपके लिए आसानी हो जाती है। क्योंकि जब आप स्टैंडर्ड बुक पढ़ोगे, बहुत मोटी मोटी किताबें रहती है, तो वहां पर कहाँ पे फोकस ज्यादा करना है वो आपको प्रीवियस ईयर पेपर से ही पता चलेगा। मोस्टली आप बोलते हो ना कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताओ, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताओ, कहाँ से पता चलेगा? जब आप प्रीवियस ईयर पेपर देखोगे तो आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा और आपको किसी से पूछने की जरूरत भी नहीं है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, कोई बताता नहीं है, ठीक है ना। क्योंकि हर कोई अगर ऐसी चीज़ बताएगा तो फिर आ, कमाई कैसे होगी, है ना। <laughs> तो इसीलिए another thing is phase one आपका जनवरी में है, दैट्स इट, ये जो मैंने आपको बताया है, समझो एग्जाम को। उसके बाद चलेगा फेज टू, फेज टू चलेगा छह महीने का, ठीक है ना। फेज टू चलेगा आपका फरवरी 2022 से लेके जुलाई 2022 तक, ठीक है ना। फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून और जुलाई, छह महीने का आपका फेज टू होगा। अब क्या होगा भाई, आपने एग्जाम को समझ लिया है, अब करते हैं थोड़ी तैयारी स्टार्ट, ठीक है ना। Now you will start and you will start with basics. अब अपने बेसिक्स को क्लियर करोगे। छह महीने मैंने दे रखे एनसीईआरटीज को and I think it is more than sufficient. एक और चीज जो ये मैंने you know कह सकते हैं कि जो स्ट्रेटेजी बनाई है, I am you know मैं ये गेस कर रहा हूँ कि मोस्टली जो एस्पिरेंट्स इसको फॉलो करेंगे वो कॉलेज में होंगे, राइट। अभी आप कॉलेज में होंगे या फिर शायद अभी जस्ट ट्वेल्थ आपने पास आउट किया होगा, तो मोस्टली आप ही मोस्टली कॉलेज वाले ही हैं जो इतने दूर का सोचते हैं, तीन साल बाद की स्ट्रेटजी। मुझे लगता है आप कॉलेज वाले हो तो ये मैंने चीज़ ध्यान में रखी है कि भाई कॉलेज में हो, कॉलेज की भी पढ़ाई है, कॉलेज का आना जाना, तो मुझे पता है आप दिन में ज़्यादा टाइम नहीं निकाल सकते हो, तो I will say अगर आप अराउंड फाइव सिक्स आवर्स निकालते हो that is more than sufficient. पाँच छः घंटे भी आप निकालते हो, you can follow this strategy comfortably और अच्छे से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये है आपका phase two which is for six months. इस फेज टू में जो फरवरी टू जुलाई चलेगा ट्वेंटी ट्वेंटी टू, इसमें आपने सिर्फ तीन चीज़ें करनी है। पहला एनसीईआरटीज, देखो आपको पहले एनसीईआरटीज करनी है, दूसरा आपको न्यूज़पेपर डेली पढ़ना है, न्यूज़पेपर तो आपको डेली पढ़ना ही पढ़ना है अभी से ही, और तीसरा आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स का आप डीप एनालिसिस करना है, ठीक है ना। अब मैं बताता हूँ कैसे इन कॉम्पोनेंट्स को मैं ब्रेक करता हूँ। जैसे एनसीईआरटीज की बात करते हैं, एनसीईआरटीज पे मैंने वीडियो बना रखी है कौन कौन सी पढ़नी है कौन सी नहीं पढ़नी है। भाई देखो, अगर आप 2022 में एग्जाम दे रहे हो तो मैंने तब तो जाहिर सी बात है सेलेक्टेड एनसीईआरटीज आप पढ़ सकते हो, बट आप तीन साल बाद एग्जाम दे रहे हो तो यहाँ पर सेलेक्टेड एनसीईआरटी का कोई मतलब नहीं रहता, आपके पास सफिशिएंट टाइम है, एम्पल ऑफ टाइम है आपके पास। वाई नॉट. देखो वो मोस्टली क्या बहुत से एस्पिरेंट्स बोलते हैं कि सिक्स टू टेन छोड़ देते हैं यार, सिक्स टू टेन कितनी कितनी क्लासेस की एनसीईआरटी पढ़नी है आपको, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी, दैट्स इट. मतलब मुश्किल से पंद्रह एनसीईआरटीज हैं और अगर आप इनको पढ़ते हो तो मुश्किल से दस बारह दिन लगेंगे। तो मतलब इतना इंपॉर्टेंट चीज़ क्यों इसको स्किप करना, मैं सोचता हूँ कि स्किप करने की जरूरत नहीं है। जितनी एनसीईआरटीज हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग सारी पढ़ो। छः महीने का टाइम बहुत होता है। जब मैंने एनसीईआरटी पढ़ी थी तो ऑलमोस्ट मेरे को तीन से चार महीने लगे थे सारी एनसीईआरटी सिक्स टू ट्वेल्व सारे सब्जेक्ट्स की जो पूरी थर्टी फाइव की थर्टी फाइव एनसीईआरटीज हैं सारी मैंने तीन से चार महीने में पढ़ी थी। वो जब मैं फुल टाइम प्रिपरेशन कर रहा था। तो आप हाफ टाइम प्रिपरेशन कर रहे हो तो छः महीने मुझे नहीं लगता बिग डील है। मैं वैसे भी साइंस बैकग्राउंड से हूँ, मैंने ग्रेजुएशन फिजिक्स ऑनर्स से करी है, स्कूल में कभी भी ये सारी चीज़ें नहीं पढ़ी हैं, ठीक है ना। जब पढ़ी भी थी सिक्स सेवन क्लास में तो अच्छे से नहीं पढ़ी, तो बेसिकली मैं साइंस बैकग्राउंड से हूँ, तो अगर मैं कर सकता हूँ तो आप भी कर सकते हो, ठीक है ना। दूसरी बात आती है newspaper. Newspaper is very important. देखो दो चीज़ें होती हैं, एक होती है मंथली मैगजीन, एक होता है न्यूज़पेपर। आप ऐसे बहुत बोलते हैं कि न्यूज़पेपर पढ़े नहीं पढ़े, मैं कहता हूँ newspaper is the most important part in your journey, ठीक है ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट मत छोड़ना न्यूज़पेपर यार। मैं पहले जब मैंने पहले के दो साल तक मैंने न्यूज़पेपर नहीं पढ़ा, एंड में जब मैंने न्यूज़पेपर पढ़ा ना तो I saw changes in my you know knowledge, वो इंप्रूवमेंट आया। और जब मैं आंसर राइटिंग करता था तो काफ़ी इंप्रूवमेंट दिखा मेरे को। वो इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं हमारे सबकॉन्शियस माइंड में फीड हो जाता है, और जो स्किल्स हैं वो टाइम लेती है इंप्रूव होने में। और वैसे भी न्यूज़पेपर का एनालिसिस मैंने स्टार्ट कर दिया है, तो मैं भी बहुत ही you know interesting way में न्यूज़पेपर का एनालिसिस करूंगा, तो आप उसको देख सकते हो, it will definitely help you. तो ये स्ट्रेटेजी वीडियो है, थोड़ा समझा रहा हूँ, तो देखो समझाने में टाइम लगता है। अगर आप सोचोगे कि यार वीडियो बहुत लंबा हो गया पंद्रह बीस मिनट का, भाई देखो निपटाने वाले काम मैं करता नहीं हूँ। मैं चाहता तो ये फोटो भी आपको दिखा देता, लेकिन जब मैं समझाऊंगा ना हर एक चीज़ का मतलब मैं आपको समझाऊंगा कि मैंने छः महीने क्यों दिए हैं, इसको फेज टू में क्यों रखा है, न्यूज़पेपर क्यों रखा है, एनसीईआरटी कौन सी पढ़नी, तो ये सारी चीज़ें समझनी बहुत जरूरी है। क्योंकि खुद आप सर्च करने बैठोगे तो जाहिर सी बात है अभी आप एनसीईआरटी सर्च करने बैठोगे, इंपॉर्टेंट एनसीईआरटीज, आप कंफ्यूज हो जाओगे, तीन चार घंटे आप वहीं बर्बाद कर दोगे। Why not just watch this video full and आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है ना। एंड उसके बाद आता है रिविजन। रिवीजन देखो एक चीज मैं आपको बोलूंगा, ठीक है ना, इस चीज को ध्यान रखना, कुछ चीजें हैं जो डेली आपको करनी है, जैसे कि न्यूज़पेपर आपको डेली पढ़ना है, ठीक है ना। उसके बाद जो मंथली मैगजीन है, जब आप ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में एग्जाम दोगे तो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री मई से आप मंथली मैगजीन स्टार्ट करोगे, ठीक है ना, अभी नहीं करोगे तो जब आप मंथली मैगजीन स्टार्ट करोगे तो आपको मंथली बेसिस पे उसको एक करना है, ठीक है ना। उसके बाद बात आती है रिवीजन की। रिवीजन इज वेरी इंपॉर्टेंट. आपको रिवीजन तीन तरीके से करना है। एक तो डेली, यानी कि जो पूरे दिन भर आप पढ़ोगे उसको अगले दिन रिवाइज कर सकते हो, रात को रिवाइज कर सकते हो। वीकली मंडे टू सैटरडे जो पढ़ा है संडे को सिर्फ रिवीजन करना है, that's it, along with newspaper. और बाकी जो वन टू ट्वेंटी फाइव, जो फर्स्ट ट्वेंटी फाइव डेज में आपने जो पढ़ा है उसको आखिरी के तीन चार दिन में आप उसको अच्छे से रिवाइज कर सकते हो। एंड आप में से बहुत से बोलते हैं ना, एक सब्जेक्ट पढ़ रहा हूँ तो दूसरा भूल जा रहा हूँ, दूसरा पढ़ रहा हूँ तो तीसरा भूल जाता हूँ। सिंपल सा रीजन ये है, एक तो आप रिवाइज नहीं कर रहे हो। भाई देखो, हम एक हमारा देखो सुपर ह्यूमन ब्रेन तो है नहीं, ठीक है ना, कि हम जो पढ़ेंगे याद रहेगा, हमें रिवाइज करना ही पड़ेगा। टॉपर्स भी करते हैं, कोई इसमें शर्माने वाली बात नहीं है, ठीक है ना। And this shows that how much hard work you are doing. तो रेगुलर इंटरवल पे आपको रिविजन करना। दूसरी चीज, जब आप कोई चीज़ पढ़ते हो ना तो उसको समझ समझ के पढ़ो, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि जस्ट आपने कहा कि एनसीईआरटी पढ़नी है तो हिस्ट्री को बस पढ़ रहे हो, ऐसे ही नॉर्मल स्टोरी की तरह पढ़ना है। हालांकि नॉर्मल स्टोरी स्टोरी की तरह ही पढ़ना है, बट कहने का मतलब है you should be attentive at that time. आप क्या पढ़ रहे हो वो आपको समझ में आना चाहिए अच्छे से। This is how you should read. ऐसा नहीं है कि ठीक है आप बस for the sake of reading, for the sake of completing you are just studying, कोई मतलब नहीं है, वो सिंपली वेस्टेज ऑफ टाइम है। दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। सी सैट की मैं बात करता हूँ। सी सैट देखो, सी सैट क्या है कि मोस्टली जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं, साइंस बैकग्राउंड से, उनका स्ट्रांग होता है, तो उन्हें ज़्यादा टेंशन आती नहीं। न्यूज़पेपर से आपका कॉम्प्रिहेंशन इंप्रूव हो जाता है और बाकी मैथ्स रीजनिंग ऑलरेडी अच्छी रहती है। जो ह्यूमैनिटीज आर्ट्स बैकग्राउंड से आ रहे हैं, बेसिकली आप क्या कर सकते हो, आप सी सेट का पेपर लगा के देखो। अगर सी सेट का पेपर लगाने के बाद और दो तीन पेपर सॉल्व करने के बाद आपकी इंप्रूवमेंट नहीं हो रही है, if you are not getting good marks, तो आप सी सेट का वंस अ वीक पेपर लगा सकते हो, क्योंकि ज़्यादा भी टाइम नहीं देना सी सेट को, क्वालिफाइंग पेपर है, you just have to get the qualifying marks and you are good to go. तो वंस अ वीक आप लगा सकते हो, तो ज़्यादा टेंशन लेनी नहीं है सी सेट में, ठीक है ना। बुक आर एस अग्रवाल सर की बुक है बेसिक कंसेप्ट के लिए, इट्स गुड, ठीक है। तो फेज टू आपका फरवरी से जुलाई है and NCERTs, newspaper revision and previous year paper. हाँ, प्रीवियस ईयर पेपर का डीप एनालिसिस अब आपको करना है। देखो जब आप एनसीईआरटीज पढ़ लोगे ना, जब एनसीईआरटीज पढ़ोगे तो जाहिर सी बात है चीजें अब आपको समझ में आएंगी अच्छे से। तो what you have to do is आप प्रीवियस ईयर पेपर को थोड़ा डीप एनालिसिस करो, क्वेश्चंस कौन से हैं, उनके ऑप्शंस क्या हैं, थोड़ा जो आसान आसान है, मोस्ट बहुत से क्वेश्चन एनसीईआरटी से भी आते हैं, तो आप उनको लगाने की कोशिश कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप पीवाईक्यू एनालिसिस करोगे, ठीक है ना। मेन्स का भी आप देखो कैसे क्वेश्चन आ रखे हैं, उनका आंसर देखो। एंड मुझे लगता है जब एनसीईआरटीज आप पढ़ लोगे ना तो ये जो पीवाईक्यू है ये आपको और आसानी होगी इसको एनालाइज करने में, ठीक है ना। उसके बाद आता है phase three, which is the most important phase, ठीक है ना। फेज थ्री आपका बहुत इंपॉर्टेंट फेज है, क्योंकि इस फेज में अब थोड़ी सी प्रिपरेशन असली में असल में स्टार्ट होगी, क्योंकि यहां पर आपको वो चीजें करनी है जो आपका सिलेक्शन यू नो जो आपके सिलेक्शन में मदद भी कर सकती है और जो आपके सिलेक्शन को रोक भी सकती है, क्योंकि यहाँ पे आ रहे हैं तगड़े तगड़े कंपोनेंट्स। जैसे कि देखो फेज थ्री की बात करते हैं। फेज थ्री बेसिकली मैंने फोर्टीन मंथ्स के लिए रखा है, ठीक है ना, फोर्टीन मंथ्स के लिए रखा है क्योंकि इसमें एक तो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं एंड अनदर थिंग इज कि मुझे पता है इसको जो कॉलेज जा रहे हैं आ रहे हैं, कभी आपके एग्जाम होंगे, फिर उसके बाद आप you know come time होगा आपके पास, तो ऑब्वियसली थोड़ा टाइम ज़्यादा इसलिए रखा है मैंने इसको। अगस्त 2022 से ये स्टार्ट होगा और सितंबर 2023 को ये खत्म होगा, ठीक है ना, टोटल 14 मंथ्स। अब फेज थ्री में आपको क्या करना है मैं बताता हूँ। देखो answer writing once a week, ठीक है ना, आंसर राइटिंग हफ्ते में एक बार करनी है। आंसर राइटिंग या तो आप प्रीवियस ईयर पेपर्स के जो मॉडल आंसर्स हैं उनको सॉल्व कर सकते हो, प्रीवियस ईयर पेपर की एक जो बुक आती है तो क्वेश्चन आंसर्स उनसे लगा सकते हो, या फिर कोचिंग के मॉक्स जो आंसर सीरीज है उसके सॉल्यूशंस भी आते हैं वो लगा सकते हो। आपकी एक आती है 365 मेंस आती है, मेंस 365 आती है, उसके क्वेश्चन आंसर आप लगा सकते हो। इनसाइट्स के सिक्योर सिनॉप्सिस आते हैं, उसमें भी क्वेश्चन आंसर होते हैं एग्जाम लेवल के, उन्हें भी लगा सकते हो। यहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हो once a week. Once a week बोले तो तीन घंटे का आपको लगाना है, ठीक है ना। उसके बाद है मॉक पेपर आप आ, लगाना है, लगा सकते हो बिल्कुल, हफ्ते में एक बार मॉक लगाओ, मोर देन सफिशिएंट है, एंड उसको अच्छे से एनालाइज करो तो छः सात घंटे इसमें लग जाएंगे, तो एक ही आपको करना है। Optional you have to complete in this phase only, optional complete करना ही है और साथ में उसका रिवीजन भी करना है नो मैटर व्हाट, क्योंकि मेंस में आपका कम से कम तीन चार बार रिवीजन होना चाहिए ऑप्शनल का, तभी आप ऑप्शनल में अच्छा स्कोर करोगे। और मैं कहता हूँ ऑप्शनल इज मेक और ब्रेक, तो ऑप्शनल में आपका टारगेट ऑब्वियसली तीन सौ साढ़े तीन सौ नंबर होने चाहिए पाँच सौ में से, तब आपकी कुछ हद तक टॉप you know hundred में रैंक आएगी, तब आपको आईएएस मिलेगा।
तो ऑप्शनल को आपको कंप्लीट करना है। एंड उसके बाद बात आती है, यस ऑप्शनल के लिए भी आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर सकते हो, प्रीवियस ईयर भी सॉल्व कर सकते हो या फिर जो कोचिंग के मॉक्स हैं उनको भी लगा सकते हो। आंसर राइटिंग सीरीज भी आप ज्वाइन कर सकते हो, उसमें कोई गलत बात नहीं है, ठीक है ना। क्योंकि देखो आंसर सीरीज, देखो आंसर राइटिंग में the most important thing is कि आपका जो आप जो आंसर लिखते हो ना उसको कोई इवेल्युएट करना बहुत जरूरी है, ठीक है ना। कोई एक्सपर्ट हो या कोई आपका बड़ा भैया हो या कोई भी आसपास आपके कोई एस्पिरेंट्स हो, साथ में किसी की कोई दोस्त है, जो भी है, अपना आंसर इवेल्युएट ज़रूर कराना, क्योंकि आपने अपना पर्सपेक्टिव रख दिया लेकिन दूसरा इंसान अपने पर्सपेक्टिव से आपके आंसर को जब चेक करेगा तो वो बताएगा कि यहाँ पे आपने गलती करी है, ये चीज़ आप और ऐड कर सकते थे, तो ऐसे आप अपनी यू नो आंसर राइटिंग में इंप्रूवमेंट ला सकते थे, ठीक है। तो ये चीज़ों को and the most important thing जो अब आपको यहाँ पे कवर करनी है वो है G S one, G S two, G S three और साथ में जो प्रीलिम्स के जो आपके जो स्टैंडर्ड बुक्स हैं उन्हें कवर करना है, ठीक है ना। जाहिर सी बात है बहुत सी तो कवर हो जाएंगी, प्रीलिम्स और मेंस में जो सब्जेक्ट्स कवर हो रहे हैं वो तो आप वो तो इजीली आपको कवर, वो तो मतलब प्रायोरिटी में है, वो सबसे पहले कवर करोगे। बाकी देखो G S one, G S two, G S three, इसमें पता है क्या, देखो सिलेबस, देखो अपकमिंग वीडियो में मैं सिलेबस का एनालिसिस लाऊंगा तो आपको उससे काफ़ी हेल्प मिल जाएगी, ठीक है ना। सिलेबस को मैं अच्छे से ब्रेक करके समझाऊंगा और प्रॉपर बुक लिस्ट का भी मैं वीडियो लाऊंगा तो यहाँ से भी आपको हेल्प मिल जाएगी, तो आपको टेंशन नहीं होगी कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, सिलेबस किस चीज़ में कितना फोकस करना है, उनको अपकमिंग वीडियोज हैं तो उसका आप टेंशन मत लो। बस अभी यहाँ पे आपको G S one, G S two, G S three और साथ में प्रीलिम्स की जो स्पेसिफिक बुक्स हैं और साथ में एसे, एसे के कंसेप्ट, एसे का जो फॉर्मेट होता है, थोड़े से जो एसेज लगाना बहुत ज़रूरी है, तो इस फेज में आपको ये करना है। आप आई होप समझ गए होंगे आप, ठीक है ना। इसके बाद आता है फेज फोर, ठीक है ना। अब फेज फोर ठीक है थोड़ा लाइट है, लाइट है इन द सेंस कि हैवी कंपोनेंट्स आपने अगर ये जो फेज थ्री अगर आपने अच्छे से कर लिया ना तो आई थिंक आपकी प्रिपरेशन आधी यहीं पे कंप्लीट हो गई है, because answer writing the most important part in your preparation, वो आप अगर अच्छे से करते हो, साथ में आपका मॉक्स प्रीलिम्स के लिए जो हेल्प करते हैं वो भी आप लगाते हो, optional which is very important, make और ब्रेक, वो भी अगर आप यहाँ पे अच्छे से पढ़ते हो, रिवाइज टाइम टू टाइम करते हो और आप अपने एसे एसे राइटिंग प्रैक्टिस भी करते हो और साथ में अपने G S one two three को कवर करते हो, I think you have almost cover everything. अब बस छोटे मोटे टॉपिक्स की बात आती है, उसको कवर करते हैं। देखो फेज फोर की बात करते हैं। फेज फोर चलेगा आपका पाँच महीने, ठीक है ना। अभी जो फेज थ्री था ये फोर्टीन मंथ्स का था, फेज फोर चलेगा आपका पाँच महीने का, अक्टूबर 2023 से लेके फरवरी 2024 तक चलेगा, ठीक है ना। अब इस फेज में क्या करना है आपको, बेसिकली जो आपके रिमेनिंग टॉपिक्स है, अगर आप G S one, G S two, G S three में अगर कुछ टॉपिक्स आप नहीं पढ़ पाए, आप उसको यहाँ पे कवर कर सकते हो। साथ में एथिक्स जो कि जी एस फोर है वो आपको कवर करना है, ठीक है ना। तो एक तो ये हो गया। उसके बाद जो क्वालिफाइंग पेपर हो गया, जैसे कि आप, जैसे कि हमारा एक लैंग्वेज पेपर कंपलसरी होता है, इंग्लिश कंपलसरी होता है, तो उनकी प्रैक्टिस आप कर सकते हो, ठीक है ना। और साथ में रिवीजन ऑब्वियसली जो आपने पिछले चौदह महीने पढ़ा है, यानी कि जो फेज थ्री था आपका, उसमें जो चीज़ आपने पढ़ी है, जो चीज़ भूल रहे हो, उसका अच्छे से रिवाइज करना है यहाँ पर। एंड प्रैक्टिस, ऑब्वियसली प्रैक्टिस जो आपके आंसर राइटिंग और मॉक वो चलता रहेगा, ठीक है ना। इसके बाद आता है the last phase, that is phase five, and obviously ये थोड़ा मतलब ये एक इंपॉर्टेंट फेज है, क्योंकि अब ये डिसाइड करेगा कि आपका प्रीलिम्स निकलेगा कि नहीं निकलेगा। एक चीज़ मैं बोल देता हूँ आपको, देखो एक चीज़ एक चीज़ जो कि बहुत मतलब बहुत कम लोगों को पता रहता है, वो ये कि जो आखिरी के तीन महीने होते हैं ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि बहुत से एस्पिरेंट्स ऐसे हैं, मेरे साथ के ऐसे दोस्त हैं जो कि स्टार्टिंग में बहुत ज़बरदस्त तैयारी करी, एक साल दो साल बहुत अच्छी प्रिपरेशन चल रही थी, लेकिन आखिरी के एक दो महीने में ढिलाई दे दी। ढिलाई दे दी बोले तो वहाँ पर या तो पढ़ाई में कंसिस्टेंसी नहीं मेंटेन कर पाए, या फिर किसी कारणवश वो मोमेंटम टूट गया, फोकस टूट गया, डिस्ट्रैक्शन, ये सारी चीज़ें। तो आखिरी का जो दो महीना है वहाँ पर पढ़ाई नहीं हुई। प्रीलिम्स से दो महीने पहले, what I am saying, prelims आपका जून के अराउंड होगा, तो जो अप्रैल मई है वहाँ पर ढिलाई दे दी और उसके कारण प्रीलिम्स नहीं हुआ, ठीक है ना। और बहुत से ऐसे एस्पिरेंट्स भी हैं जो साल भर ठीक है पढ़ते हैं, थोड़ी बहुत तैयारी करते हैं, मेहनत करते हैं, बट आखिरी के जो तीन महीने ना, मार्च अप्रैल में, वो बहुत जमकर मेहनत करते हैं, मतलब सारी चीज़ें सटीक तरीके से बिल्कुल कंसिस्टेंट वे में, और जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इंपॉर्टेंट जो सब्जेक्ट्स हैं, उनको मतलब बिल्कुल एक सिस्टमेटिक वे में स्ट्रैटेजी वाइज तैयारी करते हैं और उनका प्रीलिम्स निकल जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि यार देखो, इतने स्टार्टिंग से अगर आप तैयारी कर रहे हो कर रहे हो तो ऐसा नहीं होना चाहिए आखिरी के दो तीन महीने में आप सोचो कि मैंने तो दो साल से बहुत मेहनत कर ली है तो प्रीलिम्स आसानी से निकल जाएगा। ऐसा नहीं होता है। कभी भी एग्जाम को हल्के में मत लेना, ठीक है ना। Don't take this exam lightly, वरना लेने के देने पड़ सकते हैं। तो आखिरी के जो तीन महीने में अब वहां पे आपको दिन रात एक करनी है, ठीक है ना। अब the most important thing is जो आखिरी के तीन महीने हैं मैंने उनको प्रीलिम्स के लिए रखा है। जो बाकी 2022 को दे रहे हैं, 3 को दे रहे हैं, उनके लिए दो महीने हैं, बट आप लोग जो कि इतने टाइम से पढ़ रहे हो तो जाहिर सी बात है you should give one month extra. आखिरी के तीन महीने यानी कि फेज फाइव जो है, लास्ट फेज है, मार्च अप्रैल मई 2024, 2024 मार्च अप्रैल और मई, तीन महीने आप दोगे सिर्फ प्रीलिम्स को। मेंस बिल्कुल साइड कर दोगे, ऑप्शनल बिल्कुल साइड कर दोगे, अब क्योंकि ऑप्शनल मैंने कहा ना अब तक आपने दो तीन रिवीजन तो कर दिया है by according to the plan, and उसके बाद बाकी सारी चीजें आपने पढ़ ली है मेंस की, तो मेंस साइड रखोगे, आंसर राइटिंग साइड रखोगे। You just have to do two things, बस इन तीन महीने में आपने सिर्फ और सिर्फ दो काम करने हैं। देखो, एक है मॉक्स, आप मॉक्स लगाओगे, अगर आप स्टार्टिंग से मॉक्स लगा रहे हो तो ठीक है, यहाँ पर भी आप हफ्ते में एक, एक मॉक लगा सकते हो या दो मॉक्स लगा सकते हो। मॉक्स लगाने के बाद उसको अच्छे से एनालिसिस कर सकते हो, कौन से सवाल आपके गलत थे, उनका क्या सॉल्यूशन था। Obviously you have to do this और ये सारी चीजें, ठीक है ना। The second thing is revision. Revise as much as you can, चाहे कोई पॉलिटी है, लक्ष्मीकांत है, स्पेक्ट्रम है, एनसीईआरटीज है, आपके सेल्फ नोट्स हैं, करंट अफेयर है, व्हाट एवर इट इज, Try to revise as much as you can, जब तक वो पानी की तरह नहीं आपके, मतलब जब तक यू नो टिप्स में नहीं हो जाए, जब तक पानी की तरह क्रिस्टल क्लियर ना हो जाए, रिवाइज करते रहो करते रहो। कुछ नया पढ़ने की जरूरत नहीं है भाई, तीन साल से पढ़ ही रहे हो आप लोग। और उसके बाद जो, और अब मुझे लगता नहीं है कि ऐसे ऐसे टाइम पे नया मटेरियल या नया नॉलेज गेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो पढ़ा है अपने सोर्सेज पे ट्रस्ट करो, सोच समझ के आपने पहले अपने सोर्सेज चुने हैं, now trust them and just revise them, that is it. And now June को प्रीलिम्स होगा ऑन एंड अराउंड, अगर कोई ऐसी कोई सिचुएशन ना आई कोरोना जैसी, तो होपफुली 2024 जून में भी पेपर हो सकता है। And this is how you can go for it. बाकी जून में आप पेपर दोगे एंड उसके बाद देखो बाकी जो है न्यूज़पेपर, यस न्यूज़पेपर आपको पढ़ना है। प्रीलिम से पंद्रह दिन पहले आप न्यूज़पेपर छोड़ सकते हो, but newspaper I think it won't take much time, thirty forty minutes हैं, you can read it, not a big deal. Revision आपका वही चलेगा डेली, वीकली और मंथली, और बाकी जो करंट अफेयर मैगजीन है वो चलती रहेगी। बाकी जो एड ऑन्स हैं ऑब्वियसली नोट्स का, देखो नोट्स में बहुत लोग बोलते हैं नोट्स क्या बनाए ना बनाए। देखो एनसीईआरटी के नोट्स आप बना सकते हो अगर आपको ज़रूरत है। मंथली मैगजीन के नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, स्टैंडर्ड बुक्स की भी नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। इतनी मोटी मोटी किताबें तो ऑलरेडी वो कंपाइल्ड है, ऑलरेडी वो बिल्कुल यू नो कंसोलिडेटेड है, उसमें भी नोट्स बनाओगे तो you are simply wasting your time. This is what I will say and that's it guys. ये फाइव फेजेस थे, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है, ठीक है ना, I hope you can see. तो आप फोटो स्क्रीनशॉट ले लो इसकी अगर आपको चाहिए है तो, ठीक है ना। तो ये फाइव फेजेस हैं एंड I am sure अगर आप इसको फॉलो करोगे you will clear the exam. मैं अपनी बात करता हूँ, बहुत से ऐसे बोलते हैं ना कि भाई आपको इतना पता तो आपने क्यों नहीं निकाला। बिल्कुल सही जवाब है, मतलब सही सवाल है। देखो मैं एक बात बताता हूँ, ये चीज़ जब मैं तैयारी करने आया था ना, मेरे को बिल्कुल नहीं आइडिया। पहले तो यार ये जो चीज़ें हैं ना मेरे को टिप्स में भी नहीं पता था, ठीक है ना। तो आई वॉज लाइक कि किसी ने कहा एनसीईआरटी पढ़ लो, सारी एनसीईआरटीज पढ़ लो, ठीक है, हाँ मैं ठीक है भाई कर लेते उस वक्त। आ, उसके बाद मेरा एग्जाम प्रीवियस ईयर पेपर कोई बोलता ही नहीं था उस वक्त। मतलब देखो जो मेरे आसपास के थे किसी मतलब जहाँ जिनसे भी मैंने गाइडेंस ली है या जहाँ पे भी मैंने खुद सर्च किया तो वहाँ पर उतना एम्फेसिस नहीं किया जाता था पी वाई क्यू को आप सॉल्व करो। हम उस वक्त टॉपर्स के वीडियोस भी नहीं देखते थे, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ उतना रहता नहीं था। हमें लगता है एक आध टॉपर का देखते थे तो कोई टॉपर कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, तो उसमें नहीं बना पाए स्ट्रेटेजी। लेकिन जब इतने साल तैयारी करी है और जब इन चीज़ों जब देखा यार पेपर को जब एनालाइज किया ना अच्छे से, तब रियलाइज़ हुआ कि यस कि कहाँ पर हम गलती करते थे। तो वही है कि आई होप दूसरों की गलती से सीखोगे एंड जो ये चीज़ है you can follow this and this is a strategy for 2024 and all the very best and this is it guys. बाकी comment section में बताना कि कैसा वीडियो लगा और कोई अगर डाउट हो तो बिल्कुल पूछ सकते हो, ठीक है ना। तो दैट्स इट, ठीक है ना, ऑल द वेरी बेस्ट.